मम्मी, गहने पहनकर सुंदरता बढ़ जाती है, इसलिए भैया की शादी में मैं नए कपड़ों के साथ गहने भी पहनूँगी। हाँ हाँ, जरूर पहनना। अगले रविवार को इस दुकान से तुम्हारे लिए भी गहने खरीदेंगे। जिस तरह गहने पहनने से व्यक्ति की सुंदरता बढ़ जाती है, उसी तरह कविता भी सुंदर बन जाती है। नहीं समझे? गहने को आभूषण और अलंकार भी कहते हैं। जिस प्रकार आभूषण धारण करने से शरीर की शोभा बढ़ जाती है, उसी प्रकार अलंकारों के प्रयोग से कविता सुंदर और आकर्षक बन जाती है। अलंकार कविता की शोभा बढ़ाने वाले आवश्यक तत्व हैं। कविता के सौंदर्य में वृद्धि दो स्तरों पर होती है, शब्द के स्तर पर और अर्थ के स्तर पर। जब कविता में इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया जाता है कि उसकी यति, गति और लय आदि अत्यंत आकर्षक होकर मन को अच्छी लगने लगती है, तो इसे शाब्दिक चमत्कार कहा जाता है। इसी प्रकार जब कविता में ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है कि उसके अर्थ में विविधता उत्पन्न हो जाती है, इसे कविता का अर्थ संबंधी चमत्कार कहा जाता है। शब्द और अर्थ के स्तर पर होने वाले ये चमत्कार ही कविता के आभूषण अर्थात अलंकार होते हैं। कविता के सौंदर्य में वृद्धि करने वाले तत्वों या साधनों को अलंकार कहते हैं। अलंकार के भेद। कविता के शब्द और अर्थ के चमत्कार के आधार पर अलंकार के दो मुख्य भेद होते हैं। पहला शब्दालंकार, दूसरा अर्थालंकार। पहला शब्दालंकार। कविता में जब शब्दों के विशिष्ट प्रयोग द्वारा उसकी यति, गति, लय आदि में चमत्कार, सौंदर्य अथवा प्रभाव उत्पन्न होता है तो उसे शब्दालंकार कहते हैं। शब्दालंकार में जिन शब्दों के कारण कविता में अलंकार होता है, उनके स्थान पर उनके पर्याय रख देने से कविता का सौंदर्य समाप्त हो जाता है। जैसे काली घटा का घमंड, घटा। पंक्ति में घटा शब्द के प्रयोग से सौंदर्य उत्पन्न हो रहा है। घटा शब्द के स्थान पर इसका पर्याय मेघ रखने से वह चमत्कार अथवा सौंदर्य नहीं रहता, अर्थात अलंकार समाप्त हो जाता है। शब्दालंकार के भेद। शब्दालंकार के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं। पहला अनुप्रास अलंकार, दूसरा यमक अलंकार, तीसरा श्लेष अलंकार।
अनुप्रास अलंकार। कविता में जहाँ एक या अनेक वर्णों की अनेक बार आवृत्ति हो, वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। जैसे तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए। इस पंक्ति में त वर्ण की आवृत्ति से संगीतात्मकता और रस उत्पन्न हो रहा है, अतः यहाँ अनुप्रास अलंकार है। अनुप्रास के कुछ अन्य उदाहरण इस प्रकार हैं। चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थीं जल थल में। च और ल वर्ण की आवृत्ति। सुरभित सुंदर सुखद सुमन तुझ पर खिलते हैं। स वर्ण की आवृत्ति। विमल वाणी ने वाणी की कमल कोमल कर में। व तथा क वर्ण की आवृत्ति। मुदित महीपति मंदिर आए। म वर्ण की आवृत्ति। रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। र और प वर्ण की आवृत्ति। कालिका सी किलकी कलेऊ देती काल को। क वर्ण की आवृत्ति। कूके लगी कोयलें कदम्बन पे बैठी फेरी। क वर्ण की आवृत्ति। लागी लागी आगे भागी भागी चेल जहां तहां। ग वर्ण की आवृत्ति। यमक अलंकार। जहां पर एक शब्द एक से अधिक बार आए तथा प्रत्येक बार भिन्न भिन्न अर्थ दे, वहां यमक अलंकार होता है। जैसे जेते तुम तारे तेते नभ में न तारे हैं। इस पंक्ति में तारे शब्द का दो बार प्रयोग हुआ है। पहली बार तारे का अर्थ है उद्धार करना और दूसरी बार तारे का अर्थ है आकाश में चमकने वाला तारा। यमक अलंकार के कुछ अन्य उदाहरण इस प्रकार हैं। काली घटा का घमंड घटा, घटा बादल, घटा कम होना। तीन बेर खाती थीं वे तीन बेर खाती हैं। बेर बार, बेर फल। कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय। कनक सोना, कनक धतूरा। खग कुल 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 सा बोल रहा। कुल वंश समूह, कुल कुल चहचहाना। कहे कवि बेनी बेनी बयाल की चुराई लेनी। बेनी कवि बेनी वेणी। माला फेरत जुग भया फिरा न मन का फेर। कर का मन का डारी के मन का मन का फेर। मन का हृदय का मन का। श्लेष अलंकार। श्लेष का शाब्दिक अर्थ है मिलना या चिपका हुआ। जहां एक ही शब्द के अनेक अर्थ निकलते हो, अर्थात एक ही शब्द से अनेक अर्थ चिपके हुए हों, वहां श्लेष अलंकार होता है। जैसे जो रहीम गति दीप की, कुल कपूत की सोए, बारे उजियारो करे, बढ़े अंधेरो होए।
यहाँ बारह और बढ़े में दो दो अर्थ हैं। दीपक के संबंध में बारह का अर्थ है जलना और बढ़े का अर्थ है बुझना। कपूत के संदर्भ में बारह का अर्थ है बचपन और बढ़े का अर्थ है बड़े होने पर। श्लेष अलंकार के कुछ अन्य उदाहरण इस प्रकार हैं। मधुबन की छाती को देखो, सूखी इसकी कितनी कलियाँ। कलियाँ फूल के विकसित होने से पहले की अवस्था। कलियाँ यौवन से पहले की अवस्था। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून। पानी गए न उबरे, मोती मानुस चून। पानी सम्मान, पानी चमक, पानी जल। मंगन को देखी पट देत बार बार है। पट शब्द के दो अर्थ हैं, वस्त्र और दरवाज़ा। मेरी भव बाधा हरो, राधा नागरी सोई। जो तन की झाई परे, श्याम हरित दुति होई। श्याम श्री कृष्ण और सांवला रंग, हरित हर लेना और हरे रंग का हो जाना। अर्थालंकार। जहाँ कविता के सौंदर्य में वृद्धि या चमत्कार शब्द से नहीं, बल्कि उसके अर्थ से उत्पन्न होता है, वहाँ अर्थालंकार होता है। जैसे, पड़ी थी बिजली सी विकराल। पंक्ति में विकरालता की तुलना बिजली से करके सौंदर्य उत्पन्न किया गया है। इस पंक्ति में बिजली शब्द के स्थान पर दामिनी शब्द रखने से भी कविता के सौंदर्य में कोई अंतर नहीं आता है, क्योंकि सौंदर्य शब्द से नहीं, अर्थ से उत्पन्न हो रहा है। अर्थालंकार के भेद। अर्थालंकार के कुछ मुख्य भेद इस प्रकार हैं। उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार। उपमा अलंकार। समानता के लक्षणों के आधार पर जब किसी वस्तु या प्राणी की तुलना किसी अन्य प्रसिद्ध वस्तु या प्राणी से की जाती है तो वहाँ उपमा अलंकार होता है। जैसे, पीपर पात सरिस मंडोला। इस पंक्ति में मन के डोलने की तुलना पीपल के पत्ते के साथ की गई है, अतः यहाँ उपमा अलंकार है। उपमा के अंग। उपमा के चार अंग होते हैं। उपमेय, जिस वस्तु या प्राणी की उपमा दी जाती है, जैसे उपर्युक्त पंक्ति में मन। उपमान, जिस वस्तु या प्राणी से तुलना की जाती है, जैसे पीपल का पत्ता। साधारण धर्म, दोनों वस्तुओं या प्राणियों में एक जैसे गुण या धर्म की समानता, जैसे डोलना। वाचक शब्द, वह शब्द जिसका प्रयोग समानता प्रकट करने के लिए होता है, जैसे सरिस, सा, सी, सम, समान आदि।
उपमान अलंकार के कुछ और उदाहरण इस प्रकार हैं। कोटि कुलसम वचन तुम्हारा। यह देखिए, अरविंद से शिशुवृंद कैसे सो रहे। नील गगन सा शांत हृदय हो रहा था। निर्मल तेरा नीर अमृत के सम उत्तम है। मुखबाल रवि सम लाल होकर ज्वाल सा बोधित हुआ। रूपक अलंकार, जहाँ रूप, गुण, आकृति, प्रकृति आदि की अत्यंत समानता के कारण उपमान का उपमेय में अभेद आरोप किया जाए, वहाँ रूपक अलंकार होता है। जैसे, आए महंत वसंत। इस पंक्ति में वसंत पर महंत का अभेद आरोप होने से रूपक अलंकार है। रूपक अलंकार के कुछ अन्य उदाहरण इस प्रकार हैं। चरण कमल बंदौ हरिराई, मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूँ। एक राम घनश्याम हित चातक तुलसीदास। उदित उदयगिरि मंच पर रघुवर बाल पतंग, विकसे संत सरोज सब, हर्षे लोचन भृंग। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। राम नाम मणिदीप धरी, जीह देहरी द्वार। चरण सरोज पखारन लागा। जीवन की सरिता में फेंकी मैंने मन की जाली। फंस गई मनोहर भावों की मछलियाँ सुघर भोली भाली। उत्प्रेक्षा अलंकार, जहाँ उपमेय प्रस्तुत में उपमान अप्रस्तुत की संभावना या कल्पना की जाती है, वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। जैसे, सोहत ओढ़े पितुपटु श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि सैल पर आतपु पर्यो प्रभात। यहाँ पीले वस्त्र धारण किए कृष्ण के सांवले शरीर पर सुबह की पीले रंग की धूप से सुशोभित नीलमणि पर्वत की कल्पना मनहु शब्द द्वारा की गई है। अतः यहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार है। उत्प्रेक्षा अलंकार के वाचक शब्द हैं मानो, मनहु, मनु, ज्यो, जनु, जानहु, जानो आदि। उत्प्रेक्षा अलंकार के कुछ अन्य उदाहरण इस प्रकार हैं। उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने उसका लगा, मानो हवा के वेग से सोता हुआ सागर जगा। नील जल में या किसी की गौर झिलमिल देह जैसे हिल रही हो। कहती हुई यूँ उत्तरा के नेत्र जल से भर गए, हिम के कणों से पूर्ण मानो हो गए पंकज नए। मेघ आए बड़े बन ठंस के सवर के, पाहुन जो आए हो गाँव में शहर के। यों वीरवर अभिमन्यु तब शोभित हुआ उस काल में, सुंदर सुमन ज्यों पड़ गया हो कंटकों के जाल में। अतिशयोक्ति अलंकार, जहाँ किसी वस्तु, पदार्थ या कथन का वर्णन इतना बढ़ा चढ़ा कर किया जाए कि वह वास्तविकता से परे हो, वहाँ अतिशयोक्ति अलंकार होता है। जैसे हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सिगरी जल गई गए निसाचर भाग।
यहाँ हनुमान की पूंछ में आग लगने से पहले ही सारी लंका जल जाने तथा निशाचरों के भाग जाने का वर्णन है। अतः अतिशयोक्ति अलंकार है। अतिशयोक्ति अलंकार के कुछ अन्य उदाहरण इस प्रकार हैं। देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से मिलने गगन को जा रही। साकेत नगरी के ऊंचे ऊंचे भवनों का अतिशयोक्ति पूर्ण वर्णन। पड़ी अचानक नदी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार। राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। इधर राणा ने सोचा ही था कि चेतक नदी के उस पार पहुँच गया। कढ़त सार ही म्यान ते असिरिपुतंते प्राण, म्यान तलवार से निकालते ही शत्रु के शरीर से प्राण निकल गए। वह शर इधर गांडीव गुण से भिन्न जैसे ही हुआ। धड़ जयद्रथ का उधर सिर छिन्न वैसे ही हुआ। तीर के छूटते ही जयद्रथ का सिर धड़ से अलग हो गया। हमने सीखा, अलंकार वे तत्व हैं जो कविता के सौंदर्य को बढ़ाते हैं। अलंकार मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, शब्दालंकार और अर्थालंकार। शब्दों के द्वारा कविता में सौंदर्य लाने वाले शब्दालंकार होते हैं। शब्दालंकार मुख्य रूप से तीन हैं, अनुप्रास, यमक व श्लेष। अर्थ की दृष्टि से कविता के सौंदर्य में वृद्धि करने वाले अर्थालंकार होते हैं। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति आदि अर्थालंकार हैं।